दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि आपके सामने लिखा गया है, उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती 2021। आपने यह सुना होगा कि आपके यहाँ जो दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस सत्र में देखा जाए तो लेखपाल की वैकेंसी आने वाली थी, लेकिन अभी तक उसका कुछ पता नहीं है। दोस्त, इसके ऊपर आज मैं थोड़ा सा चर्चा करने वाला हूं। एक दिन अपडेट निकल कर आई थी कि ट्रिपल सी इसमें अनिवार्य है, लेकिन कुछ आज इसके संदर्भ में ट्रिपल सी के बारे में बताया गया है कि क्या इसमें ट्रिपल सी अनिवार्य है कि नहीं है। और मैं आपसे बात करूंगा इस पे, इसके जो लेखपाल की भर्ती आ रही है इसमें टोटल कितने पद हैं और इसकी योग्यता के बारे में मैं आज आपसे बात करने वाला हूं। एक चीज़ आपको पता होगा कि यह जब पीईटी मीन्स देखा जाए प्री एलिजिबिलिटी टेस्ट जब आपका हुआ था, तभी से यह दौर चल रहा था कि आने वाले समय में बहुत जल्द ही लेखपाल के पदों पर भर्तियां निकाली जाएंगी। लेकिन आपको, आप सभी लोग यह जानते हैं कि पीईटी को हुए बहुत दिन हो गए और अभी तक भर्ती का कुछ पता नहीं है। तो चलिए एक एक बातों, एक एक चीज़ों पर मैं आपसे बात करना प्रारंभ करता हूं। सबसे पहले यहाँ लिखा गया है, देखिए कि इसमें टोटल कितने पद होंगे। आप सभी को यह जानने की उत्सुकता जरूर हो रही होगी, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसके जो टोटल पद हैं भैया सात हज़ार आठ सौ बयासी, सात हज़ार आठ सौ बयासी पद टोटल रखे गए हैं, यानी कि सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर भर्तियां की जानी हैं। अभी इसमें संशोधन किया जा सकता है, लेकिन अब संशोधन की उम्मीद खैर नहीं है, लेकिन आने वाला वक्त बताएगा कि संशोधन होगा कि नहीं होगा, ठीक है। आगे इसमें क्या है कि आपको यह जानने की जो है इच्छुक होंगे कि इसमें योग्यता क्या रखी गई है। देखिए, आज जो अपडेट निकल कर आई है उसके बारे में अगर हम बात करें, अभी आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा, जो चिट आई है, पेपर की कटिंग है, मैं पेपर की कटिंग के बारे में भी आपसे बात करूंगा, ठीक है। मैं आपको बताऊं कि इसमें योग्यता क्या चाहिए, तो योग्यता के बारे में दोस्त आपको सभी को यह जानना चाह रहे होंगे। एक बात आप उससे पहले जानिए, योग्यता से पहले, पहले अगर लेखपाल पदों पर जो भर्ती हुआ करती थी तो दोस्त उसमें अगर देखा जाए तो इंटरमीडिएट क्वालिफाई मांगता था। आप इंटरमीडिएट क्वालिफाई हैं तो आप इस पद के लिए एलिजिबल माने जाते थे। लेकिन अगर आज के समय में देखा जाए तो आज भी भैया इंटरमीडिएट ही आपका क्वालिफाई मांगा गया है। अगर आप कक्षा बारह क्वालिफाई हैं तो आप इस पद के लिए योग्य माने जाएंगे, ठीक है। और मैं आपसे बात करना चाहूँगा, मैंने नोट के रूप में लिखा है, आप सभी के बीच में यह अफवाहें उड़ रही थी कि इसमें ट्रिपल सी अनिवार्य है। आज अगर उस चिट के हिसाब से देखा जाए तो ट्रिपल सी की अनिवार्यता भैया खत्म कर दी गई है। यानी कि अगर देखा जाए, अगर जो ट्रिपल सी हैं उनके लिए भी अच्छा है, और अगर आप ट्रिपल सी नहीं हैं तो आपके लिए भी अच्छा है, आप इस पद के लिए एलिजिबल तब भी हैं, ठीक है। आपको तनिक भी जो है चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि भैया हमारा ट्रिपल सी नहीं है तो हम इस पद के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं है। बिल्कुल आप एलिजिबल हैं, अगर नहीं है तो भी, अगर हैं तो मान लीजिए बात ही अलग है। ठीक है, तो चलिए मैं उस चिट के बारे में आपसे बात करना चाह रहा हूं जो निकल कर आई है। स्क्रीनशॉट आपके सामने लगा होगा और आप देख भी पा रहे होंगे। सबसे ऊपर लिखा गया है कि भर्ती के लिए ट्रिपल सी सर्टिफिकेट जरूरी नहीं। ठीक है, आप अच्छे से देख रहे हैं कि सीधे तौर पर लिखा है कि लेखपाल भर्ती के लिए ट्रिपल सी की आवश्यकता खत्म कर दी गई है और उसमें अपडेट क्या है, चलिए एक एक चीज के बारे में मैं चर्चा करता हूं। ठीक है, लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा आयोग की ओर से की जाने वाली राजस्व लेखपाल की भर्ती के लिए ट्रिपल सी सर्टिफिकेट अनिवार्य नहीं होगा। मैंने पहले भी बताया और अभी भी कह रहा हूं कि अनिवार्य नहीं है। लेखपाल की भर्ती के लिए शासन ने ट्रिपल सी सर्टिफिकेट को अनिवार्य न करने का फैसला किया। लेखपाल भर्ती के लिए पहले की तरह इंटरमीडिएट उत्तीर्ण ही अनिवार्य शैक्षिक योग्यता होगी। शासन ने इस फैसले के बाद लेखपाल भर्ती में, में शैक्षिक योग्यता की लेकर गतिरोध समाप्त हो गया। शासन ने फैसले के क्रम में राजस्व परिषद लेखपाल के लिए जल्द ही नए सिरे से अधीनस्थ सेवा आयोग को प्रस्ताव भेजा जा, भेजने जा रहा है। उत्तर, उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को राजस्व लेखपाल के सात हजार आठ सौ बयासी रिक्त पदों पर भर्ती के लिए पहले से जो प्रस्ताव भेजा था उसमें चयन के लिए इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होने के साथ अभ्यर्थी को कंप्यूटर ज्ञान दर्शाने वाला ट्रिपल सी सर्टिफिकेट अनिवार्य किया गया था। मैंने एक वीडियो दिया था, उसमें लिखा गया था कि आपको ट्रिपल सी अनिवार्य है, लेकिन आज की जो अपडेट है दोस्त, अब यह हंड्रेड परसेंट सत्य है। हालांकि पहले भी अगर देखा जाए तो वह भी सही थी, लेकिन वह जो शासन की तरफ से भेजा गया था ट्रिपल सी के लिए, वह शासन ने काट दिया। भैया कहने का मतलब कि ट्रिपल सी आपका अनिवार्य नहीं है, शासन की तरफ से इस आदेश को खारिज कर दिया गया है, यानी कि ट्रिपल सी अब अनिवार्य नहीं है। ठीक है, आगे इसमें कहा गया है और योग्यता के बारे में मैंने कहा कि आप इंटरमीडिएट क्वालिफाई होने चाहिए। उसमें कहा गया है कि ट्रिपल सी कोर्स, हाँ कहा गया है कि ट्रिपल सी यानी कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्स्टेंस 80 घंटे का कोर्स है। इस कोर्स को सर्टिफिकेट पाने के लिए अभ्यर्थी को राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्था N I I L T I की ओर से आयोजित की जाने वाली परीक्षा उत्तीर्ण करनी होती है। वहीं लेखपाल की सेवा नियमावली में अनिवार्य शैक्षिक योग्यता सिर्फ इंटरमीडिएट उत्तीर्ण ही थी। इस विसंगति को दूर करने के उद्देश्य से अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने राजस्व विभाग को लेखपाल भर्ती के लिए सेवा नियमावली में भी ट्रिपल सी सर्टिफिकेट की अनिवार्य करने के अनुरोध किया था। राजस्व विभाग ने इस पर मंथन किया और पाया कि ट्रिपल सी सर्टिफिकेट को अनिवार्य करने से बड़ी संख्या में ग्रामीण पृष्ठभूमि के अभ्यर्थी इस चयन प्रक्रिया से वंचित रह जाएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस पर अपनी मुहर लगा दी। लिहाजा शासन ने राजस्व परिषद पर अब नए सिरे से आयोग को भर्ती प्रस्ताव भेजने का निर्देश दिया, जिसमें इंटरमीडिएट उत्तीर्ण हो अनिवार्य शैक्षिक योग्यता होगी। दोस्त, आपने देखा इस ट्रिपल सी अनिवार्यता खत्म करने के पीछे कारण यह है कि आप सभी जानते हैं, अगर दोस्त आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो आप अपने ग्रामीण क्षेत्रों में कंपैरिजन कीजिएगा कि कितने युवा जो हैं क्या ट्रिपल सी पास हैं। तो आप कहेंगे भैया ट्रिपल सी पास जो मिलते हैं वह बहुत कम मिलते हैं। तो इन्हीं सब कारणों को देखते हुए इस ट्रिपल सी की अनिवार्यता को समाप्त किया गया है। यानी कि अगर देखा जाए तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। लेकिन आप इसमें पीईटी जो है क्वालिफाई होना चाहिए। पीईटी इसीलिए एग्जाम कराया गया था, जो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अंतर्गत वैकेंसी आती है, पीईटी उसमें जो है जो क्वालिफाई हैं उनके लिए यह बेस्ट है, ठीक ना। तो उम्मीद करते हैं कि सारी बातें आपके समझ में आई होंगी। दोस्त अगर कहीं कंफ्यूजन है, अच्छा लास्ट में कहना चाहूँगा कि आप अपनी तैयारियों को जोरों पर रखिएगा, क्योंकि आने वाले समय में विधानसभा चुनाव है। विधानसभा चुनाव को मद्देनजर देखते हुए यह मान के चलिए कि इतने पदों पर वैकेंसियां आना लाजमी है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो मैं लास्ट में कहूँगा कि जितना अधिक से अधिक अगर आप पढ़ पाते हैं तो आप दोस्त एक चीज़ जानिए कि जब भी कोई वैकेंसी आती है यार, हमें कितना दिन वक्त देना पड़ता है। बहुत ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप दो महीने इस चीज़ के लिए तैयारी कर दिए ना, तो आपको कोई माइक लाल नहीं है रोक ले जाएगा lekhpal के लिए, ठीक है। तो यार अगर हम दो महीने अपना हंड्रेड परसेंट दे देते हैं तो आने वाला जो वर्ष है हमारे लिए सुखमय होगा। लेकिन अगर यही दो महीना, यार मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, अगर यही दो महीना हम मस्ती में अपना गुजार देते हैं तो आने वाला वक्त हमारे लिए ना इतना दुखकारी होगा कि जितना हम सोच नहीं सकते। तो हम चाहते क्या हैं, हम यही चाहते हैं कि हम आने वाला दो महीना अच्छे से अपना बिता दें, अच्छे से मतलब जितना पढ़ाई पर समय दे पाएँ उतना दे दें, और आने वाला वक्त जो हमारा होगा वह बिल्कुल हमारे लिए हंड्रेड परसेंट जो होगा वह सुखमय होगा, ठीक है। तो आप सभी यही चाहते हैं कि हंड्रेड परसेंट जो हमारा आने वाला दिन हो वह सुखकारी हो। तो दोस्त आप अपना दो महीना तीन महीना जो भी हो आप अपना हंड्रेड परसेंट दे दीजिएगा, ठीक है। अगर मेरी यह बात आपको पसंद आई है तो आप लाइक वाला बटन जरूर दबाइएगा और कमेंट में यह आप जरूर लिखिएगा कि आप मेरी बातों से सहमत हैं कि नहीं हैं। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। थैंक्स, धन्यवाद।